गाइस न्यू ईयर के दिन इन लोगों ने इतनी ज़ोर शोर से पार्टी की कि भाई मेरे IRONMAN के सूट के अंदर भी केक से लेकर पटाखे सब फोड़ डाले। उसके चक्कर में सूट ख़राब हो गया और मुझे अब शाम हो चुकी है और मैं सूट को रिपेयर करने में लगा हूँ। खैर एक बार ये रिपेयर हो गया तो मैं भी आराम ही कर लूँगा भाई, एक बार पूरी तरह से रिपेयर तो हो जाए। बाकी सब AVENGERS तो भाई कल आधी रात के बाद से सो रहे हैं, अभी तक उठे नहीं है भाई, चौबीस घंटे सोएंगे क्या वो। खैर अब बस यहाँ पर काम कंप्लीट हो ही लेगा, फिर उसके बाद मुझे चेकिंग करनी है। अ, अरे बाप रे ये कौन है? अ, कौन मार रहा है मुझे? अ, ये, ये एक मिनट, अ, तू, तू मुझे क्यों मार रहा है? अरे बाप रे मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है? अ, तू मुझे ऐसा, तू मुझे ऐसे कैसे मार सकता है? अरे बाप रे नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं था। कोई बचाओ गाइस प्लीज हेल्प मी। अरे बाप रे जल्दी प्लीज वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब। मुझे, मुझे धोखा मिला है, मुझे मारा गया है, नहीं <laughs> ये कैसे हो सकता है? अरे बाप रे नहीं, आ, छोड़ मुझे, छोड़ दे। गाइस प्लीज आप लोग जल्दी प्लीज वीडियो लाइक करो और जल्दी से चैनल सब्सक्राइब। मुझे, मुझे, मुझे यकीन भी नहीं हो रहा कि यहाँ पर, अ, अ, मेरा अपना, इतना अपना दोस्त मुझे धोखा दे सकता है और मुझे मार सकता है। नहीं, AVENGERS को, AVENGERS को पता होना ही चाहिए कि मुझे, मुझे किसने मारा है। प्लीज, अ, अरे बाप रे, अरे बाप रे, नहीं, ये तो मेरे को पानी में डुबा देगा, मैं तो यहीं पे मर जाऊंगा। ओ नो गाइस प्लीज जल्दी वीडियो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब। अरे बाप रे नहीं, मुझे, मुझे इंसाफ मिलना चाहिए प्लीज। आप लोगों को पता करना होगा ये कौन है जिसने मुझे मारा है। नहीं। <laughs>
अरे बाप रे, अब तो उठ जाओ तुम लोग, इतने टाइम से उठे नहीं हो। अरे बाप रे उठो जल्दी से वरना टोनी गुस्सा करेगा। जल्दी देखता हो, अभी तक तो टोनी ने भी अपना सूट रिपेयर करके दो चार घंटे की नींद ले ली होगी। जो है ये क्या? अरे बाप रे,
उठे की कसम, ये टोनी स्टार्क के सूट को इतनी बुरी तरह से किसने मारा है कि ब्लड ही ब्लड निकल रहे हैं।
अरे टोनी स्टार्क का सूट लोहे का है ना कि इंसान की बॉडी का जो ब्लड निकलेगा, ये ब्लड किसी और का है। टोनी स्टार्क कहाँ पर है?
हल्क ने चेक किया, टोनी स्टार्क कहीं नहीं है।
क्या? टोनी स्टार्क तो यहीं कहीं होना चाहिए था। ये ब्लड की बूंदें किसकी हैं, मुझे चेक करनी होंगी। अरे बाप रे, ऐसा लगता है किसी को मारने के बाद यहाँ से खींच कर ले जाया गया हो। अरे बाप रे, ये, ये है किसका ब्लड, मुझे समझ नहीं आ रहा है। दोस्तों टोनी स्टार्क कहाँ पर है, आप लोग जल्दी कमेंट में बताओ। टोनी स्टार्क हो सकता है किसी काम पे निकल गया हो और कोई चोर यहाँ पर आकर उसके सूट को चुराना चाह रहा हो और टोनी स्टार्क ने उसको ही पीट के भगा दिया हो।
अरे लेकिन टोनी सर है कहाँ पर? और ये franklin और साथ साथ में shinchan पिंचन कितना सोते हैं यार। अरे कसम, हमें जल्दी से टोनी स्टार्क के आने से पहले उन सभी को उठाना पड़ेगा।
अरे वो छोड़ो, सबसे पहले ये पता करो ना ये ब्लड किसका है और टोनी स्टार्क है कहाँ पर। franklin और shinchan पिंचन को तो बाद में उठा लेंगे।
हल्क को तो डर लग रहा है कहीं ये टोनी स्टार्क का ही तो ब्लड नहीं है।
अरे कैसी बातें करता है हल्क, हमारा टोनी बहुत जीनियस है, अगर कोई दिक्कत होती तो वो हमें ज़रूर बताता है और वो यहाँ पर किसी ऐसे चोर उचक्के से नहीं मर सकता।
बात तो सही की, लेकिन अब हम जा कहाँ रहे हैं?
हम इस ब्लड की बूंदों का पीछा करते हुए पता करेंगे कि ये कहाँ तक जा रही हैं। यहाँ से ख़त्म हो गई हैं, पर एक और मिनट, वहाँ पर एक और ब्लड का ट्रेसेस हैं। वो देखो, लगता है जिसने भी यहाँ पर जिसको मारा है वो उसको खींचते खींचते समुद्र की तरफ ले आया है।
यहाँ के बाद तो कोई ब्लड नहीं है।
मुझे तो लगता है यहाँ पर पक्का जिस इंसान का ब्लड है वो ज़रूर नदी की तरफ गया होगा। ये तो नदी नहीं, पूरा समुद्र है।
उठी कसम मैं, मैं पानी में नहीं जाऊंगा। अरे बहुत ठंड है, कितने दिन में तो धूप निकली है और इस धूप में मैं पानी में नहीं जा सकता, मर जाऊंगा जम के।
ठीक है, मैं ही जाता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक हो। ये टोनी स्टार्क पता नहीं कहाँ चला गया हमें छोड़ के। अरे बाप रे, आ, बहुत ठंडा पानी है। अरे उधर तो किसी की बॉडी पड़ी है, मेरे को दे। आ, ये तो टोनी स्टार्क है।
हाँ, वो क्या बोल रहे हैं डॉक्टर स्ट्रेंज आप? आप पागल हो गए हैं क्या? अरे बाप रे, हल्क को तो यकीन ही नहीं हो सकता कि टोनी स्टार्क इस तरह से समुद्र में पड़ा है।
रुको रुको, मैं टोनी को बाहर निकाल के लाता हूँ। टोनी ये क्या हो गया तेरे को, किसने मारा? अरे बाप रे दोस्तों, अगर आपको पता हो टोनी पर किसने हमला किया तो जल्दी कमेंट में लिखो। जल्दी यहाँ पर हमें टोनी को बाहर निकालना होगा।
उठी कसम डॉक्टर स्ट्रेंज जल्दी करो।
आ रहा हूँ आ रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम लग गया जादू का इस्तेमाल करके टोनी की बॉडी को खुद से अटैच करने का, वरना मेरे बस की नहीं था इतने भारी टोनी स्टार्क को बाहर निकालना।
अरे जल्दी आइए टोनी सर, टोनी सर आप ठीक तो है ना?
लगता है वो बेहोश है, कुछ बोल नहीं सकता है। यहाँ पर पानी में डूबा पड़ा था तो उसके पेट में भी पानी चला गया होगा। हमें जल्दी से टोनी को सीपीआर देना होगा और यहाँ पर उसके पेट से पानी बाहर निकालना होगा जिससे कि वो सांस ले पाए और वो हमें बताए कि ये उसका हाल किसने किया।
बिल्कुल सही कहा, जल्दी यहाँ पर उसको सीपीआर दो। हल्क के दोस्त टोनी स्टार्क को उठाओ वरना हल्क रो देगा।
ठीक है ठीक है, मैं ट्राई करता हूँ। टोनी मेरे भाई प्लीज जल्दी से उठ जा।
अरे जल्दी कीजिए ना टोनी सर के लिए, प्लीज यहाँ पे जल्दी से उनको सीपीआर दीजिए।
अरे बाप रे, इतनी देर से सीपीआर दिए जा रहा हूँ, टोनी की तो सांस ही नहीं चल रही है। <laughs> मुझे लगता है टोनी स्टार्क मर चुका है। ये क्या हो गया?
उठी कसम, ये ये कैसी बातें कर रहा है तू डॉक्टर स्ट्रेंज, टोनी नहीं मर सकता। अरे हाँ, अब हम franklin को और shinchan पिंचन चॉप को क्या बताएंगे? टोनी स्टार्क को किसने मारा हमें तो ये भी नहीं पता।
यहाँ तक कि स्टार्क मेंशन के सारे कैमरा खराब हैं।
अरे बाप रे, ये बाहर से इतने रोने की आवाज किसकी आ रही है यार? अरे बाप रे, एक मिनट, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? मैं यहाँ कब आया? एक मिनट, और अगर मैं सोया था तो सोने से पहले क्या कर रहा था मैं? कुछ समझ नहीं आ रहा है गाइज। कल न्यू ईयर की पार्टी को ज़्यादा ही कर ली थी कि मैं इतना थक गया कि मुझे पता ही नहीं चला। हो सकता है टोनी या फिर AVENGERS में से कोई मुझे, एक मिनट, ये तो स्टार्क मेंशन है। हाँ तो हो सकता है भाई टोनी ने ही मेरे को यहाँ पे अपने बेडरूम में डाल दिया होगा। खैर, लेकिन भाई मेरी बॉडी में इतना दर्द क्यों हो रहा है? ऐसा लग रहा है भाई किसी से बहुत ज़ोर की लड़ाई हुई है मेरी और बहुत पीटा भी है मैंने उसको और पिटा गया भी हूँ मैं। खैर जाकर यार एक बार अपनी हालत है, व्हाट, यहाँ पर तो भाई साहब मेरी बॉडी पर खून लगा पड़ा है गाइस, ब्लड। एक मिनट, अरे लेकिन ये ब्लड मेरा नहीं है, ऐसा लगता है जैसे किसी और का ब्लड हो ये, क्योंकि मेरे ब्लड होता तो भाई मेरे से तो खड़ा भी नहीं हुआ जाता, लेकिन भाई दर्द तो बहुत हो रहा है मेरी बॉडी में। ऐसा लग रहा है भाई किसी से गंदी लड़ाई हुई है और मैंने उसको पीट दिया, उसका ब्लड मेरी बॉडी पे लग गया है। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। खैर यहीं पे, अरे ये क्या गाइस, बेड पर चाकू पड़ा है। ये नाइफ किसका है भाई? ये टोनी ने चाकू क्यों रख रखा है बेड पर? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। और ये, और ये तो भाई अभी भी बहुत नींद आ रही है। मैं उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक हो, लेकिन यार ये बाकी टोनी और AVENGERS हैं कहाँ पर? मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा है।
अरे बाप रे, जल्दी जाता हूँ और जाकर franklin को बुलाता हूँ। franklin जल्दी आ बच्चे, कहाँ पर है तू? ये shinchan पिंचन भी अभी तक सोए हुए है, उठे ही नहीं है, इनको पता भी नहीं है क्या हुआ है। franklin तू अभी तक उठा नहीं क्या?
अरे उठ तो गया मैं। मैं असल में कुछ बताना चाह रहा था डॉक्टर स्ट्रेंज। मैं कह रहा था भाई रात को ज़्यादा ही पार्टी कर ली थी, मेरी किसी से लड़ाई हुई की थी क्या?
लड़ाई? अरे किसी से लड़ाई नहीं हुई तेरी, तू तो उल्टा यहाँ पर काफी खुशी से मजे किया। पहले ये बता, ये तेरी हालत इतनी बुरी हुई कैसे है?
लेकिन पहले भाई तू ये बता डॉक्टर स्ट्रेंज, तू इतना रो क्यों रहा है भाई?
अरे टोनी स्टार्क।
क्या टोनी स्टार्क?
एक मिनट, ये क्या है? franklin की बॉडी पर जो ब्लड है ऐसा लगता है किसी और का है। आ? चाकू? अरे चाकू तेरे पास क्या कर रहा है?
अरे मे-, मेरे पास नहीं भाई, मैं इस बेड पे ही उठा था सोकर, उसके बाद मैंने देखा कि इस बेड पे चाकू पड़ा है। सच में मुझे नहीं याद ये चाकू कैसे आया, और मेरी बॉडी पे पता नहीं किसका ब्लड है, मुझे ये भी नहीं पता।
तुझे पता नहीं क्या, हमारे टोनी को किसी ने चाकू से गोप गोप कर मार दिया है।
क्या च-, चा-, चाकू से हमला करके टोनी को मार दिया? ये कैसी बातें कर रहा है डॉक्टर स्ट्रेंज, तू ठीक तो है ना भाई? तुझे चढ़ गई है क्या?
क्या बकवास कर रहा है, मैं अंतर्यामी हूँ, मैं जो भी बोल रहा हूँ होशोहवास में बोल रहा हूँ, तो ये यकीन नहीं तो आके देख ले।
गाइस ये, ये क्या हो गया टोनी को? टोनी उठ जा।
<laughs> ये क्या हो गया टोनी भैया आपको? नया साल इतना बुरा जा सकता है, मैंने सोचा नहीं था। अरे बाप रे, franklin भैया बताइए ना, टोनी भैया के साथ ऐसा किसने किया?
वो तो इन AVENGERS को पता होना चाहिए। टोनी उठना मेरे भाई, टोनी ये क्या हो गया? <laughs> मुझे तेरी बहुत याद आ रही है भाई। स्टार्क प्लीज बता तेरे साथ किसने किया है मेरे भाई? <laughs> हमने अभी तो हाल ही में पार्टी मनाई थी, मुझे सरप्राइज मिला था। अरे गाइस आज तो पूरा दिन खराब है, लगता है मैं न्यू ईयर की पार्टी मना ही नहीं पाऊंगा। अरे ये क्या, ओ भाई साहब मेरे घर को इतना अच्छा किसने सजाया? हाँ भाई surprise franklin, happy new year. अरे वाह क्या बढ़िया घर सजा दिया भाई तुम लोगों ने।
अरे हाँ, ये सब टोनी भैया का आइडिया है।
टोनी प्लीज अब तू नहीं रहेगा तो हम साथ में मजे कैसे करेंगे? हल्क को तो ये समझ नहीं आ रहा, टोनी को चाकू से किसने मारा?
franklin के पास एक चाकू मिला था।
क्या इसका मतलब franklin ने हल्क को मारा है? मतलब हल्क को नहीं, हल्क के दोस्त टोनी को मारा है।
मुझे भी यही लगता है कि franklin ने ही हमारे टोनी को मार दिया है।
हल्क तुझे छोड़ेगा नहीं franklin, हल्क तुझे मार देगा। रोने का नाटक बंद कर। क्या? आ, अरे मैं, मैंने, अरे सुनो तो भाई साहब, इस, इसकी क्या गारंटी है कि वो चाकू मेरे पास मिला है तो मैंने टोनी को मारा है? और मैं टोनी को आ, क्यों मारूंगा, मेरे पास एक वजह तो होनी चाहिए।
ये हल्क भैया प्लीज़ franklin भैया को मत मारिए। यहाँ पर फ्रैंकी भैया फ्रैंकी भैया नहीं मार सकती टोनी भैया को।
हाँ हल्क हल्क जो उसको सबको मारेगा जिसने भी यहाँ पर टोनी को मारा है चाहे वो shinchan हो या फिर franklin हो। ओ भाई साहब ये क्या हो गया गाइस, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। मुझे लिटरली में कुछ याद नहीं है कि मैं टोनी के रूम में कैसे सोकर उठा और मेरी बॉडी पर ब्लड कैसे लगा हुआ था वो भी टोनी का, और साथ साथ में यहाँ पर वो चाकू मेरे पास कैसे मिला मुझे कुछ पता नहीं है। हल्क मैं सच बोल रहा हूँ गाइस, आप लोग प्लीज कमेंट में यस लिखिए ना, यहाँ पर बताइए हल्क को कि मैं मैं लिटरली मैं टोनी को नहीं मार सकता, मैं सोच भी नहीं सकता ऐसा करने का। तो तेरे पास चाकू क्यों मिला? हाँ तेरे पास हल्क हल्क के दोस्त टोनी स्टार्क का ब्लड क्यों मिला? अरे मुझे नहीं पता।
अरे रुक जा हल्क, इस तरह से गुस्से में franklin से कोई बातचीत करने से कोई फायदा नहीं है। अब जबकि हम AVENGERS को शक है franklin पर, तो हम इसका फैसला कोर्ट में करते हैं।
क्या मतलब कोर्ट में करते हैं?
मैं जल्द से जल्द पुलिस को कॉल लगाता हूँ और उनसे बोलता हूँ कोई वर्ल्ड का बेस्ट डिटेक्टिव भेजे जो हमारे टोनी की मौत की जांच पड़ताल करे और पता करे टोनी को कैसे मारा गया और किस चीज़ से मारा गया, और अगर वो franklin ही हुआ तो हम उसको जेल भेजेंगे।
ओ भाई साहब।
हेलो,
क्या बात है बाची?
डॉक्टर मिक्सिट, मैंने सुना है तू हमारे वर्ल्ड का सबसे बेस्ट डिटेक्टिव है।
अरे बिल्कुल, क्या चाहिए तेरे को?
जल्दी से स्टार्क सर आ जा, बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई। हमारा टोनी स्टार्क हमारे बीच नहीं रहा, हमें वर्ल्ड के बेस्ट डिटेक्टिव की और पुलिस की जरूरत है।
अरे बाप रे, तो बहुत ही बुरा हुआ, मैं अभी आता हूँ।
अब टोनी स्टार्क का इंसाफ यहाँ पर पुलिस वाले करेंगे।
मैं पक्का बता रहा हूँ, देख लेना, पुलिस मेरे पे शक करे या तुम लोग करो, इसका मतलब ये नहीं है मैं टोनी को मारा हूँ, ठीक है? मैं निर्दोष साबित हो जाऊंगा, समझे तुम? अरे बाप रे, इतना खतरनाक अपराध कौन कर सकता है? दुनिया के वर्ल्ड ग्रेटेस्ट अवेंजर को कौन मार सकता है?
अरे भैया हमें क्या पता, कलयुग चल रहा है, बहुत बुरे बुरे लोग हो गए। मुझे तो लगता है डॉक्टर मिक्सर जी फैमिली में से किसी ने टोनी स्टार्क को मारा है।
मुझे भी यही लगता है, बाहर का बंदा ऐसे नहीं मार सकता टोनी को, उसके बस की नहीं होगा।
देखिए देखिए कैसे यहाँ पे सारे के सारे रो रहे हैं।
वाह भाई डॉक्टर मिक्सर, बहुत जल्दी पता कर क्या हमारे कलुए ने टोनी स्टार्क को मारा है नहीं। अरे ये क्या चल रहा है?
इसका मतलब ये है कि हम में से यहाँ पर सिर्फ franklin की बॉडी पर टोनी स्टार्क का ब्लड पाया गया है, मतलब ऐसा पक्का नहीं है कि वो टोनी का ही ब्लड हो। साथ साथ में franklin के पास टोनी स्टार्क के रूम में एक वेपन भी मिला है जिसमें हमें लगता है कि टोनी स्टार्क से उसकी मौत हुई है।
अरे बाप रे, अगर ये बात सच है तो हमें franklin को सस्पेक्ट मानना पड़ेगा।
बिल्कुल, और यहाँ पर आप जो कर सकते हैं ऑफिसर्स कीजिए और जल्द से जल्द पता लगाइए कि टोनी स्टार्क की जान किसने ली है।
भाई साहब मेरे को तो लग रहा है डॉक्टर मिक्सिट और पुलिस वाले भी मुझ पर शक करेंगे, ये क्या हो रहा है? और बच्चे franklin तू चिंता मत कर, अगर तूने सच में टोनी को नहीं मारा तो तू घबरा मत। इस चाकू का मैं एक काम करता हूँ, टेस्ट ले लेता हूँ, पता करता हूँ कि इस चाकू से ही क्या टोनी स्टार्क की मौत हुई है। उसके बाद इस चाकू पर जिसके भी फिंगरप्रिंट मिलेंगे हम उसी को टोनी स्टार्क का गुनहगार समझेंगे और उसी को जेल में डालेंगे और मौत की सजा दी जाएगी।
अरे बाप रे, टोनी भैया को कितनी बुरी तरह से मारा गया है, मुझे तो पक्का लगता है कि चाकू से ही मारा गया।
हाँ बिल्कुल भाई, पता नहीं मेरे दोस्त टोनी को कौन मार गया और कौन मुझे इस जुर्म में फंसाने की कोशिश कर रहा है। कोई दिक्कत नहीं है, मैं अभी अपना खतरनाक डिटेक्टिव डिवाइस निकाल के पता करता हूँ कि यही वो वेपन है क्या जिससे मर्डर हुआ है। और अब अपरा अबरा का डबरा, मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि यही वो वेपन है जिससे टोनी स्टार्क का मर्डर हुआ है। अब ये पता करते हैं कि असल में इस वेपन से मर्डर किया किसने। सबसे पहले कौन यहाँ पर अपने फिंगरप्रिंट चेक करवाना चाहेगा? हल्क तो चाहता है franklin के फिंगरप्रिंट चेक हो। वाह भाई बिल्कुल, franklin पर ही सबका शक है भाई। हाँ ठीक है, मेरे ही कर लो। अच्छा तो ठीक है, ये franklin के फिंगरप्रिंट टेस्ट हो रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। कुछ तो समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पर मैच हुआ नहीं हुआ। मुझे लगता है गाइस नहीं होगा, ऊपर वाले से प्रे करो नहीं हो। हैं फिंगरप्रिंट मैच हो चुके हैं, ऊपर लिख गया और आ गया। क्या? नहीं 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 नहीं, पक्का खूनी ने ना वो चाकू मेरे हाथ में लगा दिया होगा जिससे फिंगरप्रिंट मेरे आ गए। मैं, मैं टोनी को नहीं मारूंगा प्लीज, मैं, मैं सच बोल रहा हूँ।
franklin भैया ये क्या हुआ? आपने टोनी भैया को क्यों मार दिया?
अरे shinchan तू भी, मैं, मैं सच बोल रहा हूँ, प्लीज मेरी बात पर यकीन करो। गाइस कोई प्लीज जल्दी वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब। मैं बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ, आप सभी अब मेरा साथ बन सकते हैं और हम टोनी स्टार्क के असली खूनी को पकड़ सकते हैं। यहाँ पर मुझे निर्दोष को फंसाया जा रहा है जो कि इतना दर्द में है। वही दर्द क्या होता है मैं तुझे बताऊंगा। ओए टोनी सर मेरे लिए पिता समान थे, पिता समान, तूने मुझसे बाप का साया छीन लिया। हाँ मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। अरे स्पाइडरमैन तो, अरे बच्चे स्पाइडरमैन कानून को अपने हाथ मत ले, हम यहाँ पर देख लेंगे franklin साथ क्या करना है। नहीं डॉक्टर मिक्सिट, ये फैमिली का मामला है, इसने मुझसे मेरी फैमिली छीन ली।
मैं भी नहीं छोड़ूंगा इसको, टकल जाए यहाँ से, ले जाओ इसको हमारी नजरों से दूर इससे पहले कि हम इसको मार दें। क्यों तूने क्यों मारा टोनी को? उसने तुझे अपना छोटा भाई समझा था।
नहीं तुम लोग समझो ना, मैं क्यों मारूंगा टोनी को। ए बच्चे मेरी बात सुन, अगर तू इधर रुकेगा और इनको समझाता रहेगा कि तूने नहीं मारा है तो यहाँ पर ये तेरे को पूछ पूछ के ही मार डालेंगे। इससे बढ़िया हमारे साथ चुपचाप जेल चल, तेरे पे मुकदमा चलेगा, या तो तेरे को फांसी की सजा दी जाएगी या उम्र कैद, लेकिन तेरे को जेल चलना ही पड़ेगा। ओह my God, मैं क्या करूं ऑफिसर? क्या और कोई तरीका नहीं है इन्वेस्टिगेशन का जिससे कि पता लगे किसने मारा है? अभी सारे के सारे सबूत तेरे खिलाफ ही हैं, समझा? और यहाँ पर गवाही भी दे रहे लोग कि सिर्फ तू ही ऐसा है जो यहाँ पर AVENGERS में से टोनी स्टार्क को मार सकता है, इसलिए तुझे हमारे साथ चलना ही पड़ेगा। नहीं, ओह नो, ये क्या हो गया? मुझे पूरा यकीन है कि मैं गलती से भी, बेहोशी में भी या किसी भी तरह से टोनी स्टार्क को नहीं मार सकता। ऑफिसर आपको मेरी बात माननी पड़ेगी। हम कुछ नहीं कर सकते इसमें, हम तेरे को सिर्फ और सिर्फ जेल लेके जाएंगे, हमें जितना ऑर्डर मिला है हम उसको करेंगे। गाइस मैं हार नहीं मानूंगा, मैं जेल के अंदर रह के भी सोचने की और पता करने की कोशिश करूंगा कि टोनी स्टार्क को कौन मार सकता है और मुझे कौन फंसा सकता है, इसमें सबसे ज़्यादा फायदा किसका है। आपको क्या लगता है प्लीज़ कमेंट में लिख के बताइए। गाइस मैं जेल में आ चुका हूँ।
आप भैया मारो इसको, ये खूनी है, टोनी स्टार्क को मारा है।
देखा, अब पूरी दुनिया यहाँ पर मुझे कितनी बुरी नजरों से देख रही है, जिसमें से कि ये सब तो अपराधी हैं, इन्होंने भी कोई ना कोई अपराध किया है, ये मुझे कौन होता है मारने वाले हैं, जबकि मैंने कुछ किया ही नहीं है। अरे बाप रे ऑफिसर कोई बचाओ मेरे को, ये सब लोग मेरे को मार डालेंगे। ये किस तरह का खतरनाक प्रिजन है, यहाँ चारों तरफ भाई सब अपराधी रहते हैं और खतरनाक प्रिजन है। मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा गाइस, मैं यहाँ पर ए, अपनी किस्मत, अरे हट यहाँ से, अपनी किस्मत किसी और के हाथ नहीं लगने दूंगा। मैं किसी भी हालत में अपने आप को निर्दोष साबित करके रहूंगा, पता करके रहूंगा।
अरे बाप रे, टोनी भैया भी चले गए और franklin भैया भी।
वाह भाई मैं तो अभी तक सोच रहा हूँ कलवे ने क्यों मारा मारे टोनी को।
<laughs> वो मेरे फ्रैंकी भैया नहीं है, मैं उनसे बात भी नहीं करूंगा क्योंकि उन्होंने बहुत ही ज़्यादा गलत किया टोनी भैया को मार करके। गाइस आप लोग बताइए, आपको क्या लगता है टोनी भैया को franklin भैया ने मारा या नहीं? अगर मारा है तो यस लिखिए, नहीं मारा है तो कमेंट में नो लिखिए। हम सभी आपके कमेंट पढ़ेंगे और फिर पता करेंगे। नहीं, कमेंट में तो सब नो लिख रहे हैं। गाइस अगर आपको भी लगता है कि franklin भैया निर्दोष हैं, उन्हें जेल से बाहर निकालना चाहिए और असली कातिल अभी भी बाहर घूम रहा है, हमें उसको पकड़ना चाहिए, तो जल्दी कमेंट में नो लिखिए, नो, जिससे कि franklin भैया को हम यहाँ पर पूरी तरह से निर्दोष साबित कर पाएँ। चल पिंचन चॉप, हमें जाके बताना पड़ेगा AVENGERS को कि हमें franklin भैया को एक मौका देना चाहिए। बेचारे franklin भैया, मुझे तो लगता है वो पूरी तरह से निर्दोष हैं, किसी ने उनको जानबूझकर फंसाया है। <laughs> काश मैं तुझे किसी तरह से जिंदा कर पाता मेरा बच्चा टोनी।
उठी की कसम, कोई तो तरीका होगा हमारे टोनी स्टार्क को जिंदा करने का। बिल्कुल सही कहा।
अरे AVENGERS मेरी बात सुनो, मुझे तो लगता है जिसको टोनी स्टार्क ने मारा है पक्का वही टोनी स्टार्क को जिंदा करने का उपाय बता सकता है। क्या मतलब franklin ऐसा कुछ नहीं बता सकता है? अरे नहीं, यहाँ पर हमारे सारे दोस्त भी कमेंट में लिख रहे हैं नो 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 नो, इसका मतलब franklin भैया ने नहीं मारा है। प्लीज़ हमें franklin भैया को एक मौका देना चाहिए और पता करना चाहिए कि असल में यहाँ पर टोनी स्टार्क को असलियत में मारा किसने। आप प्लीज़ किसी जादू से पता कीजिए ना कि टोनी भैया को किसने मारा है। अगर ऐसी बात है तो मैं काम करता हूँ। कहा जाता है मरने के बाद भी कुछ मिनट्स तक इंसान का ब्रेन जिंदा रहता है, काम करता रहता है। तो मैं टोनी स्टार्क के ब्रेन के अंदर घुसने की कोशिश करता हूँ और उसकी आखिरी यादों को पता करने की कोशिश करता हूँ कि टोनी स्टार्क क्या कर रहा था, उसको किसने मारा। अरे बाप रे, यहाँ पर तो टोनी भैया अपना सूट बना रहे हैं। मेरा टोनी बच्चा बहुत मेहनती था।
उठी की कसम, जब देखो काम करता रहता था। बिल्कुल सही कहा, और हमें भी काम करने बोलते रहते थे। हल्क, हल्क को तो टोनी को देखते ही रोना आ रहा है।
रुको रुको, हमें देखना पड़ेगा कि टोनी को किसने मारा है और franklin है कहाँ पर। अरे franklin तो ये रहा, और franklin के पास तुमने एक चीज़ नोटिस की, उसके बेड पर चाकू पड़ा है। लेकिन franklin भैया तो सो रहे हैं यहाँ पर, फ्रैंकलिन भैया कैसे हो सकते हैं जिन्होंने टोनी भैया को मारा है? कुछ पता नहीं है, क्या पता यहाँ से franklin उठ के जाके मार दे।
ओ, अरे बाप रे गाइस, काफी बढ़िया पार्टी वार्टी हो गई थी कल तो, मजा ही आ गया। अरे ये क्या, मेरे बेड पे चाकू किसने रखा है भाई ये?
ये टोनी स्टार्क पागल हो गया है क्या भाई? बेड पे चाकू रख रखा है। और एक मिनट, ये तो मेरा घर है ही नहीं, याद आएगा इस कल तो मैं टोनी के घर पे ही सो गया था। खैर उसके बेडरूम में सोने में मजा ही आ गया। चलो एक काम करते हैं, जल्दी से ना इस चाकू को लेके चलते हैं और दिखाते हैं टोनी को कि उसने ये चाकू लिटरली में बेड पे क्यों रख रखा है।
देखा, ये चाकू ले जाकर franklin हमारे टोनी को मारने जा रहा है, लेकिन franklin भैया तो दिखाने ले जा रहे हैं ना कि मारने। अरे ये क्या, मुझे लगता है हमें अगर पूरी तरह से पता करना है कि टोनी स्टार्क को किसने मारा है तो franklin की भी यादों में घुसना होगा, जिससे कि टोनी की और franklin की यादें मिल जाए और पता कर पाए कि असल में franklin वो चाकू क्या टोनी को बस दिखाने ले गया था या फिर टोनी स्टार्क को पीछे से मारने। हाँ बिल्कुल सही कहा, सारा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन उसके लिए तो हमें फ्रैंकी भैया की जरूरत है।
वाह भाई फिर तो हमें franklin को बहुत जेल से छुड़ाना पड़ेगा, हल्क लाएगा छुड़ा के।
चलो चलो जल्दी चलते हैं। गाइस मुझे पूरा यकीन है franklin भैया कभी भी यहाँ पर ऐसा काम नहीं कर सकते, वो हमारे टोनी भैया को नहीं मार सकते। मैं सही कह रहा हूँ ना? अगर सही कह रहा हूँ तो आप लोग एक बार प्लीज़ यस लिखो कमेंट में, बताओ आप फ्रैंकी भैया को सपोर्ट करते हैं नहीं?
वाह भाई अब तो मेरे को भी लग रहा है मेरे कलवे के साथ ना इंसाफी हुई है। हल्क जो भी है सच्चाई का पता करेगा। हल्क को अभी भी यहाँ पर franklin पर ही शक है, क्योंकि franklin के अलावा AVENGERS में से कोई भी टोनी स्टार्क से इतना नहीं जलता था।
अरे ऐसी बात नहीं है, टोनी भैया franklin भैया भाभी दिखाते नहीं थे, पर वो एक दूसरे से हमेशा से प्यार करते हैं। <laughs> बिल्कुल सही कहा। चलो जल्दी से प्रिजन आ चुका है, हमें किसी ऑफिसर से बात करनी होगी और फ्रैंकी भैया को यहाँ से कुछ घंटों के लिए ले जाना होगा।
अगर franklin यहाँ पर निर्दोष नहीं हुआ और franklin दिख गया साफ साफ टोनी स्टार्क को मारता हुआ, तो हल्क उसको पीट पीट कर जेल वापस लेकर आएगा।
ठीक है, आपको जो करना हो फ्रैंकी भैया के साथ करना, लेकिन पहले हमें पता करना ही होगा कि टोनी भैया को सच में franklin भैया ने मारा भी है या फिर किसी और ने फ्रैंकी भैया को फंसाया। franklin भैया।
ऑफिसर प्लीज मेरे को कोई सिक्योरिटी दो।
ज़्यादा मत बोल खूनी, तेरे को सिक्योरिटी नहीं मिलेगी।
अरे वो मेरे को मार देंगे यार, चारों तरफ से मेरे को खूनी खूनी करके मेरे को पीट रहे हैं।
अरे सुनो तो, इधर देखो फ्रैंकी भैया।
अरे तुम लोग यहाँ पर क्यों आए हो? हल्क तुझे बाहर ले जाना चाहता है। नहीं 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 नहीं, मैं, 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 मैं नहीं जाऊंगा बाहर, मुझे पक्का पता है हल्क तू मुझे बाहर ले जाके पीट पीट के पूछेगा मैंने टोनी को क्यों मारा, और जबकि मैंने टोनी को नहीं मारा तो तू मेरे को जरूर मार देगा।
नहीं फ्रैंकी भैया, हमें यही तो पता करना है कि टोनी भैया को किसने मारा है। आपकी यहाँ पर निर्दोषी साबित करनी है हमें। अगर आप निर्दोष हैं तो प्लीज़ हमारे साथ चलिए।
अरे गलत कर रहे हो तुम इसको ले जाकर, मेरी बात मानो। अरे बाप रे गाइस, क्या प्लान है तुम लोगों का, मुझे बताओगे भी? हाँ
<laughs> फ्रैंकी भैया हम पे यकीन रखिए, हम पता करके रहेंगे कि असल में टोनी भैया को किसने मारा है और किसने नहीं।
चल हमारे साथ franklin, तुरंत चल। हाँ ठीक है चल रहा हूँ, पर मेरे को पीटना मत। वाह भाई कलवे, अगर तूने सच में टोनी को मारा है, मुझे तुम्हारी एक बात नहीं सुननी। मुझे कभी यकीन भी नहीं होता कि तुम लोग मुझ पर शक कर सकते हो। हाँ बताओ कहाँ चलना है?
जल्दी से यहाँ पर स्टार्कमैन से चलिए, हम डॉक्टर स्ट्रेंज भैया से आपके दिमाग को चेक करवाएंगे।
क्या मैं, मैं पागल थोड़ी हूँ जो मेरे दिमाग को चेक कराओगे?
कहने का मतलब आपकी कुछ पुरानी यादों को ताज़ा किया जाएगा।
ये तो मैं भी चाहता हूँ, क्योंकि मुझे खुद याद नहीं है कि असल में मैं टोनी स्टार्क के बेडरूम में कैसे पहुंचा था और मेरी बॉडी पे खून और वो चाकू कहाँ से आया था। वाह भाई कलवे बात सच बोल रहा है या झूठ, वो तो सब पता चल जाएगा। बिल्कुल सही कहा, हल्क ने साफ साफ देखा है तू यहाँ पर चाकू ले जाकर टोनी स्टार्क को मारने जा रहा था। क्या? अरे मुझे कुछ ऐसा याद नहीं यार, तुम नई कहानी क्यों बना रहे हो?
टोनी भैया, वो रहे हमारे टोनी भैया।
चलो गाइस अब देख ही लेते हैं, दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। मैं, मुझे पूरा यकीन है भाई, मैंने टोनी को नहीं मारा है।
अच्छा मेरी बात सुनो ध्यान से, अब मैं franklin के दिमाग को और टोनी स्टार्क के दिमाग को कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा। उसके बाद हम पता करने की कोशिश करेंगे क्या franklin ने ही सच में टोनी को उस मर्डर वाले वेपन से मारा है या फिर नहीं। बिल्कुल, चलो चलो जल्दी करो।
कसम जल्दी करो, मुझसे तो सब्र नहीं हो रहा है।
<laughs> मैं तो विश कर रहा हूँ कि यहाँ पर कोई और ही खूनी निकले और उसको पीट पीट कर हम टोनी भैया को जिंदा कराने का इलाज पूछ लें। बिल्कुल सही कहा, मैं भी यही चाहता हूँ। आजा franklin जल्दी आ जा।
भाई साहब आज सारे AVENGERS, इवन मेरी फैमिली shinchan मिंचन चौबी मुझे खूनी की नज़रों से देख रहे हैं। खैर इसमें मैं कर भी क्या सकता हूँ, सारे के सारे सबूत और सारी चीज़ें मेरे ही खिलाफ है भाई।
पावड़ा, उम्मीद करता हूँ मैं पता चली जाए कि टोनी बच्चे को किसने मारा।
ओह my God, ये क्या, मुझे चक्कर क्यों आ रहा है? एक मिनट, what, मैं तो लेटा हूँ।
हम तेरी यादों में franklin.
ओके, तो जिस टाइम मैं सो रहा था गाइस, यहाँ पर टोनी स्टार्क अपना सूट बना रहा था और तूने हमारे टोनी स्टार्क को वहीं मार दिया। अरे यार तेरी पूरी बात तो सुन ले भाई, देख तो ले पहले हुआ क्या है।
हाँ देखो देखो पता चलेगा।
बस भाई सूट तैयार हो ही गया, फिर यहाँ पर आराम करूंगा मैं। गाइस मैं तो सो रहा हूँ यहाँ पर, बट मुझे ऐसा कुछ याद नहीं है कि मैं सो रहा हूँ।
क्या बकवास कर रहा है franklin, और यहाँ पर तो चाकू भी नहीं है इस बार तेरे पास।
क्या चाकू नहीं है? अरे हाँ, पर मैं उठाता तो चाकू तो था मेरे पास।
अरे बाप रे, सब क्या चल रहा है?
पता नहीं गाइस, मुझे खुद समझ नहीं आ रहा है। खैर आगे देखते हैं क्या होता है।
एक मिनट, ये क्या, ये चाकू कहाँ से आ गया एक साथ?
व्हाट, पहले चाकू नहीं था फिर चाकू आ गया। मुझे तो ऐसा लगता है किसी ने जादू का इस्तेमाल करके इस चाकू को गायब किया या फिर चाकू को मेरे पास वापस कोई रख के गया है। उसके बाद क्या हुआ मुझे समझ नहीं आ रहा है।
पता नहीं, आगे देखते हैं क्या होता है।
ऑलराइट गाइस, यहाँ पर देखिए अभी मैं उठ रहा हूँ, उसके बाद क्या होगा? अरे बाप रे, हाँ, ये कल तो भाई साहब मज़ा ही आ गया पार्टी करके। एक मिनट गाइस, बट मुझे ऐसा कुछ याद नहीं है कि मैंने ऐसे कुछ बोला भी था। अरे बाप रे, मैं तो भूल ही गया था गाइस कि मैं टोनी स्टार्क के घर पर हूँ।
अरे बाप रे, ये सब तो हम देख चुके हैं।
बिल्कुल, और अब देखना ये franklin इस चाकू को सीधा टोनी स्टार्क के पास ले जाएगा और इससे मार देगा हमारे टोनी स्टार्क को।
आगे देखते हैं क्या होता है।
अरे ये चाकू, मुझे जल्दी से टोनी स्टार्क से पूछना पड़ेगा कि उसके बेडरूम में भाई उसी के बेड पर उसने ये चाकू क्यों रखा है। अरे बाप रे यार, कितना खतरनाक लग रहा है यार ये चाकू। देखो गाइस एक बार इसको। टोनी, टोनी भाई कहाँ पर है तू? अरे जल्दी देख इधर कहाँ पर है। लगता है टोनी शायद नीचे है, कुछ काम कर रहा है या फिर शायद आराम कर रहा है, चेक करना पड़ेगा। अरे बाप रे, यहाँ पर तो कोई भी नहीं दिख रहा मेरे को।
देखो अब पता चलेगा।
हाँ, इससे आगे का हमें कुछ नहीं दिखाता। अरे टोनी भाई कहाँ पर है तू?
अरे बाप रे, यहाँ पर तो franklin भैया टोनी भैया को अंदर ढूंढ रहे हैं, लेकिन एक मिनट, ये बाहर कौन है? अरे बाप रे, देखो देखो।
हाँ ये कौन है?
चलो भाई सूट बस यहाँ पर कंप्लीट हो ही गया। ये पक्का franklin नहीं होगा, लेकिन franklin भैया तो अंदर है।
बिल्कुल सही कहा। फिर ये है कौन? हाँ गाइस मैं तो अंदर था उस टाइम, तो ये कौन है?
अरे यार आज मुझे इस टोनी स्टार्क के बच्चे को ठिकाने लगाना ही पड़ेगा, लेकिन अगर मैंने इसको मारा तो यहाँ पर इल्ज़ाम मेरे ऊपर आ जाएगा। मुझे कुछ ऐसा करना होगा जिससे कि मैं टोनी स्टार्क को मार भी दूं और AVENGERS में से किसी पर इल्ज़ाम डाल दूं। पहले मुझे कोई वेपन चाहिए।
एक मिनट गाइस, ये तो ब्लैक franklin है।
अरे बाप रे, ब्लैक franklin क्या कर रहा है?
मैं तो उधर ऐसे खड़ा हूँ देखिए, बट मुझे कुछ ऐसा याद नहीं है कि मैं इस तरह से खड़ा भी था।
अच्छा franklin. <laughs> अरे बाप रे, लगता है franklin भैया को मारने वाला है। हम्म, मेरे को भी ऐसे लगता है।
हल्क को भी ऐसा लगता है।
ये बढ़िया आइडिया है। यहाँ पर franklin को टीयर गैस से पहले बेहोश करता हूँ। <laughs>
What guys, यहाँ पर ये मेरे को बेहोश कर दिया था, लेकिन बेहोश होने के बाद तो जब हम वापस उठते हैं तो चीजें याद रहती हैं, मुझे याद क्यों नहीं रही?
अरे आगे देखो फिर क्या हुआ। अरे वाह, इसके हाथ में चाकू, ये क्या कर रहा है इसके हाथ में? मुझे तो लगता है मुझसे पहले इसका प्लान था किसी को मारने का। <laughs> यार उससे क्या, अब मुझे इसके फिंगरप्रिंट भी मिल गए हैं। अगर इस चाकू से मैं टोनी स्टार्क को मारूं तो यहाँ पर इल्जाम लगेगा franklin पर, <laughs> क्योंकि मैंने तो ग्लव्स पहन रखे हैं, मेरे फिंगरप्रिंट आएंगे ही नहीं चाकू पर।
देखा AVENGERS, देखा, इसका मतलब ये ब्लैक franklin का बच्चा यहाँ पर टोनी स्टार्क को मार दिया और उसके बाद इसने चाकू का इल्जाम मुझ पे लगा दिया।
अगर ऐसा है तो तूने हमें क्यों नहीं बताया कि किसी ने तुझे बेहोश किया था?
वही तो मुझे समझ नहीं आ रहा है, मुझे कुछ याद क्यों नहीं है। अरे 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 बाप रे, ये क्या कर रहा है तू? तू मुझे ऐसे कैसे मार सकता है? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा यार? नहीं, आ, अरे बाप रे।
<laughs> ले मर जा टोनी स्टार्क, अगर तुझे पता नहीं मैं कौन हूँ तो मैं तेरा अपना दोस्त franklin हूँ, मैं तुझे मार रहा हूँ।
नहीं, मेरा अपना दोस्त मुझे कैसे मार सकता है? मुझे धोखा मिला है, मुझे कुछ दिख नहीं रहा है।
क्योंकि मैंने तेरी आंखें फोड़ दी है बेवकूफ चाकू से। <laughs> मर जाएगा तू टोनी स्टार्क।
नहीं, छोड़ दे मुझे प्लीज गाइस। यहाँ पर आपको AVENGERS को बताना होगा कि यहाँ पर मेरे अपने दोस्त ने मुझे मारा है। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? franklin तू मुझे कैसे मार सकता है? ओह नो, इसका मतलब मरने से पहले टोनी स्टार्क को भी लग रहा था कि मैं franklin पे हमला किया हूँ। ओह my God.
अरे यार अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि ये franklin के पास चाकू कैसे रखूं। अगर franklin इस तरह से यहाँ पर लेटा हुआ मिला तो कोई यकीन नहीं करेगा कि franklin नहीं मारा है। आइडिया, क्यों ना मैं यहाँ पर जादू से franklin की पिछले कुछ घंटों की यादें मिटा दूं।
एक मिनट, ओ
अरे बाप रे, इसका मतलब franklin की यादें धुंधली कर दी गई थी।
तब भी यहाँ पर मुझे पता नहीं चला था कि क्या हुआ है।
<laughs> इसके इस्तेमाल से, इस जादू के इस्तेमाल से franklin की यादें धुंधली हो जाएंगी और कोई भी साधारण इंसान उसकी यादों को नहीं देख पाएगा। लेकिन मैं तो अंतर्यामी हूँ, मैं देख सकता हूँ सबकी यादें, चाहे वो भूल गए हो या नहीं।
ओके तो इस तरह से, बट मेरी बॉडी पे ब्लड कैसे आया?
मैंने यहाँ पर टोनी स्टार्क का ब्लड भी franklin के <laughs> टी शर्ट पे लगा दिया है। अब यहाँ पर सब franklin पर ही शक करेंगे क्योंकि ये चाकू जिस पर franklin के फिंगरप्रिंट है और इसी चाकू से टोनी स्टार्क को मारा गया है। मेरा काम तो हो गया, बल्ले बल्ले, एक तीर से दो निशाने, टोनी स्टार्क भी मर गया और यहाँ पर franklin भी जेल जाएगा और मेरे मजे आएंगे और अब टोनी स्टार्क को कभी कोई जिंदा नहीं कर पाएगा।
<laughs> फाइनली गाइस तीन घंटे में यहाँ पर ना हमने टोनी स्टार्क को जिंदा भी कर लिया। और भाई यहाँ पर मुझे यह भी पता चला कि असल में मुझे मारने वाला franklin नहीं,
ब्लैक franklin था।
उठी कसम, franklin मुझे माफ कर दे, अरे हल्क को भी माफ कर दे।
अरे प्लीज मुझे भी माफ कर दे दोस्तों। अरे चल, तुझे क्यों माफ करें? अरे मैंने अब तो यहाँ पर टोनी स्टार्क को जिंदा करने का उपाय भी बता दिया और तुमने टोनी स्टार्क को जिंदा कर लिया और तुम अभी भी मेरे को बिजली के झटकों से और साथ साथ में पुलिस के बॉम्ब से पिटवा रहे हो। हम तेरे को मार देंगे भैया। अरे हाँ पीटो पीटो।
बिल्कुल गाइस आप ही बताइए ब्लैक franklin के साथ हमने सही किया या फिर गलत, कमेंट में लिखकर बताओ। बिल्कुल गाइस, और हाँ स्क्रीन पर जो वीडियो दिख रहे हैं वो भी देख लीजिए, बहुत मजा आएगा। Thank you so much. हे।